सोफिया कॉलेज़ में अर्थ शास्तुर राज़ेते विग्यांते सहुंते का तौधान में दो दीवसी अंतराश्टे सम्मेलन का उचन किया जा रहा है ये सम्मेलन 24 और 25 परवरी को वाटर अफोकस अन दे फूचर एन इनोवेशन विशे पर आधारी थे कारेक्रम कर्श भारण में मुख्य थी यूनिन कैबिनेक मिनिस्टर गजंदर सिंग शेखावत और वाटर मैन आफ इंडिया राजंदर सिंग दोरा किया गया केंडरी जल सक्ती मंत्री ने कहा कि मूजी सरकार बनने से पहले 18 करोण लोग ऐसे थे जिनके घरों तक मिलका पानी नहीं पहुंचता था प्रदान मंत्री का लक्ष है कि 2024 सक्ति घर तक मिलका पानी पहुंच जाय अब तक तीन करोण लोगों तक मिलका पानी पहुंचा दिया गया है यह निश्चित रूप से यह तैय है कि जल और प्रकृती परियावरण को होतावा क्षरण यह वैश्विक चिंता का विश्य है लेकिन साथ ही सुख़द ऐसास यह भी है कि देश के प्रदान मंत्री ने जिस तरह से जल के विश्य को प्रमुक्ता के साथ में विभिन प्लेटफॉर्म्स पर चर्चा करके और एक जन जन का विश्य बनाने में सफलता प्राप्त किया है अज़ देश के सारे मीडिया चैनल्स सारे प्रिंट मीडिया और उसके साथ साथ ही साथ में देश का प्रित्यक वर्ग समवर्ग कहीं न कहीं जल के विश्य में विचार करना और चिंतन करना प्रारंब किया है सिक्रम मैं आज इस एतिहासिक संस्थान में भी इस महतोपूर्ण विशय को लेकर के एक इंटरनाशनल वरक्शाप आयजित की है जिसमें बहुत सारे विश्वभर में ऐसे लोग जिनों ने जल संरक्षन और जल सम्रद्धी के लिए काम किया है मुझे भी सौभाग्य मिला है कि मैं इस एतिहासिक संस्थान में जो सो वर्ष से भी जादा पुरान है उसमें ऐसे समसामिक विशय पर अपने विचार रख सको अपनी बात कर सको देश के प्रधान मंतरी ने संकल्प लिया है कि हमें देश के प्रतिक घर तक पीने का पानी जो लगबाग ग्रामीन के आवास की मैं यदि चर्चा करू तो अठारा करोड घरों में से अभी तक हम केवर तीन करोड घरों तक पहुँच पाएं क्योंकि जल सम्विधान के अनुरूप रज्य का विश्य है हमने तेजी से काम प्रारंब किया है कुछ राज्यों ने अत्यनत ऊर्जा के साथ में और अत्यनत उत्सा के साथ में इस मिशन के साथ जुड़कर के काम करना प्रारंब किया है कुछ राज्य ऐसे हैं जहां आभी भी कुछ लिगैसी इस्यूज हैं कुछ पॉलिटिकल इस्यूज हैं जिनके कारण से अभी उस गती से जो अपिक्षित गती उससे काम नहीं हो पाए दुरभग्य से राजस्थान भी उनमें से एक है लेकिन मैं यह मानता हूं कि क्योंकि जल के संकट को राजस्थान से जादा राजस्थान के लोगों से जादा कोई नहीं समझ सकता निश्चिती इस जो है व्यावस्थाएं बदलेंगी और निश्चिती इस दिशा में और तेजी से काम करके हम राजस्थान के पृत्य घर को भी प्रधान मंत्री के संकल्प को पूर पानी का जोड़ पाएंगे झांगे निश्य ये दुरभाग्यपूर ने की भारत के एक टिया ही इससे में हर साल बाड़ आती और दूसरे एक टिया ही इससे में हर साल सूखा पड़ता है नदियों को जोड़ आगे दी आपस में जोड़ दिया जाए तो सरप्लस बेसिन से एक इंटररा लिंकिंग ऑफ रिवर्स को लेकर के एक ग्रूप की स्थापना की थी जो सुरेश प्रभुजी के नेतलतु में जिसने काम किया था हमने आप तक 31 लिंक्स ऐसे इडेंटिफाई किये हैं जिनके माध्यम से डेफिसिट बेशन्स और सर्प्लस बेशन्स को आप इसमें जोड़ा जा सकता है उन में से कुछ लिंक्स ऐसे हैं जिनको प्रियोर्टी लिंक्स की तरह इडेंटिफाई किया गया है जिनके उपर लगबग DPR बनके उनकी प्री फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स बनकर के काम हो चुका है लेकिन क्योंकि राज्यों का विशे जल समिधान के अनुरूप राज्यों का विशे होने के कारण से राज्यों को स्वस्त मान सकता के साथ में बैठ करके जल को राजनीती का विशे नहें बनाते हुए जल को सामियक विशह ऐसा मानते हुए कुछ खुले इरदय से साथ बैट करके अपनी अंडरस्टेंडिंग्स डवलप करनी पड़ेंगे और वो डवलप होने के साथ साथ ही हम निश्चत रूप से इस दिशा में आगे काम कर पाएंगे मैं सिर्फ आपको इतना संकेत मातर कर सकता हूँ कि शीगरे एक शुब संकेत शुब शुरुआत के आपको मिलना है आज सोफिय गल्स कॉलेज में दो दिवसिया इंटरनाशनल कॉन्फरेंस का उदघातन हुआ जिसका थीम था वाटर आज के मुख्य अतिती थे हमारे कैबिनेट मिनिस्टर शिरी गजेंदर सिंग जी शिखावत जो जल मंत्राले के मंत्री है कैबिनेट मिनिस्टर है वो आई थे आज as the chief guest और हमारे special guest थे waterman of India शिरी राजेंदर सिंग जी जो waterman कैलाते हैं वो यहाँ पर special guest के रूप में आये थे और keynote speaker थे अमेरिका से आई हुए प्रोफेसर कवास और आज बहुत ही अच्छा उद्खाटन हुआ उन्होंने ये चर्चा की कि आज water की क्या एहमियत है और आने वाले दिनों में जो water shortage हो जाएगा जिसके कारण बहुत सारी problems जो होने वाली हैं उसके रूप में उनके बारे में चर्चा की गई दूसरे बहुत सारे international speakers और national speakers भी आये हैं जो panel discussion करेंगे आज और कल कल closing ceremony में श्री भुपेंद्र यादव जी मुख्य अतिती रहेंगे closing ceremony में स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रहें यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हम कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें सब्सक्राइब करें